हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज मैं आपको back blouse की डिज़ाइन बताऊंगी, बहुत ही आसान तरीके से आप बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं पहले इनर की कटिंग कर रही हूँ। तो इस तरह से मैं टू फोल्ड में करूँगी, कपड़े को सही से सेट कर लूँगी और यहाँ पे नाप रही हूँ ताकि कपड़ा ज़्यादा ना कटे। यहाँ से मैं लंबाई ले रही हूँ, तो लंबाई मैं चौदह इंच पे रखी हूँ और शोल्डर में ले रही हूँ साढ़े छः छः इंच पे। और यहाँ पे मैं आर्म होल भी ले रही हूँ साढ़े छः इंच पे। इस तरह से मैं निशान लगा दूँगी और ये मैं चेस्ट साइज़ दस इंच पे ले रही हूँ और यहाँ पे मैं टू इंच का मार्जिन ले रही हूँ और यहाँ पे वेस्ट साइज़ मैं नाइन इंच ले रही हूँ और टू इंच का मार्जिन ले रही हूँ। इस तरह से मैं सही से मिला दूँगी और यहाँ से मैं गुलाई दे रही हूँ आर्म होल की और मैं नेक विड्थ में ले रही हूँ ढाई इंच से थोड़ा सा ज़्यादा और नेक लेंथ में ले रही हूँ टेन इंच। तो इस तरह से मैं नीचे से मैं थ्री इंच ले रही हूँ। इस तरह से मैं बॉक्स बना दूँगी। अब मैं थोड़ा सा इसका वी शेप में कटिंग करूँगी। तो इस तरह से तो इसकी मैं कटिंग कर लूँगी। तो यहाँ पे मैं कटिंग कर चुकी हूँ। अब मैं इनर को भी कटिंग करूँगी। तो यहाँ पे मैं इनर की भी कटिंग कर चुकी हूँ और सही से सेट करके और यहाँ से मैं किनारे किनारे सिलाई लगाऊँगी। तो यहाँ पे मैं किनारे में सिलाई लगा चुकी हूँ और नीचे के साइड भी मैं सिलाई लगाई हूँ और थोड़ा सा एक्स्ट्रा कपड़ा है तो इसको मैं कट करके निकाल दूँगी और छोटा छोटा मैं कट लगाऊँगी ताकि पलटने में आसानी हो और कपड़ा सही से बैठे। और गले पे भी मैं छोटा छोटा कट लगाऊँगी इस तरह से। इस तरह से गला आसानी से बैठता है, कोई झोल वगैरह नहीं आता है, बहुत ही फिनिशिंग के साथ होता है। तो इस तरह से मैं कट लगा दूँगी और इसको मैं इस तरह से पलट लूँगी। तो यहाँ पे मैं पलट चुकी हूँ और इसको मैं सही से कर लूँगी और किनारे किनारे में मैं सिलाई लगाऊँगी। तो इस तरह से सही से सेट करके और किनारे में मैं सिलाई लगाऊँगी पूरा साइड में। तो यहाँ पे मैं पूरे में सिलाई लगा चुकी हूँ और थोड़ा सा एक्स्ट्रा कपड़ा है तो इसको मैं कट करके निकाल दूँगी दोनों साइड में। इसे बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही आसान तरीके से बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं कट करके निकाल दी और इसको मैं डबल फोल्ड करूँगी और इस तरह से। और यहाँ पे मैं टेकिन का निशान लगाऊँगी। तो फोर इंच पे मैं निशान लगा रही हूँ, ऊपर से मैं टेन इंच ले रही हूँ। तो यहाँ तक आ रहा है तो इसको मैं सीधा लाइन खींच दूँगी और इसी को मैं इधर के साइड भी उखाड़ लूँगी। तो इस तरह से दोनों साइड में निशान आ गया। तो इसको मैं सिलाई लगा दूँगी दोनों में। तो यहाँ पे मैं सिलाई लगा चुकी हूँ। अब मैं इसमें लेस अटैच करूँगी। तो गले पे मैं लेस लगाऊँगी इस तरह से किनारे पर रखते हुए। तो यहाँ पे मैं लेस लगा चुकी हूँ।
तो यहाँ पे मैं एक पट्टी ली हूँ और इसको मैं साढ़े चार इंच के करीब में रखी हूँ और इसको डबल फोल्ड करके इसमें किनारे में सिलाई लगाऊँगी ये पूरे में इस तरह से। तो यहाँ पे मैं सिलाई लगा चुकी हूँ, इसको मैं पलट करके सीधा करूँगी। आप किसी भी चीज़ से भी सीधा कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं सीधा कर चुकी हूँ। अब मैं इसमें प्रेस लगाऊँगी, प्रेस लगा करके बैठाऊँगी। तो यहाँ पे मैं प्रेस प्रेस लगा करके बैठा दी हूँ और यहाँ पे छोटे छोटे प्लेट्स लगाऊँगी इस तरह से पूरे में। तो यहाँ पे मैं दोनों में प्लेट्स लगा चुकी हूँ। अब मैं इसमें इस पर रख करके, इस पर रख करके इसमें सिलाई लगाऊँगी इस तरह से। दोनों में इसी तरह से सिलाई लगाऊँगी यहाँ तक। तो यहाँ पे मैं दोनों में सिलाई लगा चुकी हूँ। अब मैं सुई के हेल्प से इसमें डिज़ाइन लगाऊँगी। तो इस तरह से दोनों साइड से उठा करके और इस, इसको इसमें मोती लगाऊँगी और इस तरह से दोनों साइड में जो चून बनाई थी उसको मैं रख करके और इसके ऊपर से मैं मोती लगाऊँगी। तो इस तरह से डिज़ाइन बनता जाएगा। तो आप देख सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से आप बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं बना चुकी हूँ और ये पूरे में मैं इसी तरह से बनाऊँगी। इस तरह से मैं निशान बनाते जाऊँगी। तो यहाँ पे मैं पास से भी दिखा देती हूँ, दोनों तरफ से मैं फोल्ड करूँगी इस तरह से और नीचे से सुई धागे के हेल्प से इसमें मोती लगाऊँगी और मोती लगा करके मैं नीचे के साइड टर्न करूँगी। तो इस तरह से डिज़ाइन बनता जाएगा। तो यहाँ पे मैं एक साइड में डिज़ाइन बना चुकी हूँ और दूसरे साइड में इसी तरह से मैं बनाऊँगी। मैं ऊपर से डिज़ाइन बनाना स्टार्ट कर रही हूँ। इस तरह से फोल्ड करते हुए मैं डिज़ाइन बना रही हूँ। तो यहाँ पे मैं पूरे में डिज़ाइन बना चुकी हूँ। अब मैं इसमें लेस अटैच करूँगी। तो इस तरह से किनारे पे रखते हुए मैं पूरे में लेस अटैच करूँगी यहाँ तक और नीचे के साइड भी लेस अटैच करूँगी। तो ये पूरे में मैं लेस अटैच कर चुकी हूँ। अब मैं इसमें छोटे से कपड़ा ली हूँ और इसको मैं चकोरों में काटी हूँ। इस तरह से मैं फ़ोल्ड करूँगी और फ़ोल्ड करके मैं इसकी गोलाई दे दूँगी इस तरह से। इसी तरह से मैं और भी कपड़े काट लूँगी। तो यहाँ पे मैं और भी कपड़े काट ली हूँ और इस तरह से फ़ोल्ड करके और सुई धागे के हेल्प से मैं इसमें स्टिच लगाऊँगी।
तो इस तरह से एक फूल रेडी हो गया और दूसरा मैं इसी तरह से मैं बनाऊंगी। तो इसी तरह से मैं बनाते जाऊंगी। थोड़ा सा कपड़ा एक्स्ट्रा हो रहा है तो इसको मैं कट करके निकाल दूंगी। तो इस तरह से आ रहा है इसका लुक और इसी तरह से मैं कपड़े को फोल्ड करके बनाते जाऊंगी। तो यहाँ पे एक और बनेगा। तो इस तरह से फूल बन के रेडी हो चुका है। अब मैं इसमें लेस को इस तरह से कट कट कर दूंगी और बीच में से मैं सिलाई करूंगी और इसको भी सुई धागे के हेल्प से उसी तरह से मैं सिलते जाऊंगी। अगर आप चाहें तो एक बटन, सो बटन भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इसका फ्लावर बना रही हूँ लेस से। तो इस तरह से मैं इस पर रख कर के स्टिच लगाऊंगी। तो यहाँ पे मैं स्टिच लगा चुकी हूँ। अब मैं इसमें त्रिकोण सा कपड़ा काटी हूँ, इसको मैं सिलाई करी हूँ इस तरह से और इसको इसके नीचे मैं लेस लगाऊंगी। तो मैं टू लेयर में लेस लगाऊंगी। तो यहाँ पे मैं दोनों में लेस लगा चुकी हूँ। अब मैं इसमें रख कर के इस तरह से स्टिच करूँगी दोनों साइड में। तो यहाँ पे मैं दोनों में स्टिच लगा चुकी हूँ। अब ये फ्लावर भी बना चुकी हूँ। अब मैं इसमें अटैच करूँगी। तो इस तरह से रख करके इसके ऊपर से मैं फ्लावर रख करके इसको स्टिच लगा दूँगी। तो इस तरह से मैं सिलाई लगा दूँगी। और भी मैं बहुत सा डिज़ाइन बनाई हूँ, वो अब मैं अपने चैनल पे अपलोड कर चुकी हूँ, वहाँ से आप जा कर के देख सकते हैं। तो ये मेरा फाइनल लुक है। अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो please like share and subscribe ज़रूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।